वैकेंसी होते हुए भी उनको सब कुछ लग रहा है कि प्राइवेट कर देंगे, रेल को बेच देंगे हम। अरे जिन्होंने कभी बनाया ही नहीं, जिन्होंने कभी बनाया ही नहीं, रेल को खरीदा ही नहीं, उसको बेचने में लगेगा कुछ यार, वो बेच देगा। सरकारी से प्राइवेट कर देना मतलब देश पर राज कौन करेगा? कोई एक प्राइवेट व्यक्ति। आज हम सरकार के तंत्र से जुड़े हुए हैं, सरकारी सिस्टम से जुड़े हुए हैं, तो सबका शक्ति बराबर है, ना कोई ऊपर है और ना कोई नीचे है। लेकिन जिस प्रकार से अगर प्राइवेट कर दिया जाएगा और देश का जो शक्ति है, देश का जो पावर है, फिर प्राइवेट लोगों के हाथों में चला जाएगा, तो वह हमें नचा देगा, वह हमें शोषण कर देगा। अंग्रेजों के शासनकाल में भी तो वही हुआ था। दोस्तों, एक अपडेट आया है और NFIR जो railway का सबसे बड़ा यूनियन है, उन्होंने भी छात्रों की मांग को समझा है और रखा है। आप जानते हैं कि पिछले बार भी छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी के लिए आंदोलन हुए, छात्र रोड पर आए, लेकिन सरकार बात नहीं सुनी। मैं उसकी चर्चा बाद में करूंगा, लेकिन सबसे पहले मैं ये बता दूं कि ये जो यूनियन का मांग है, इन्होंने railway मिनिस्ट्री से मांग की है। क्या मांग की है? सदर्न railway चेन्नई में 8000 के समथिंग सीट खाली है सेफ्टी कैटेगरी में, और जो पीईटी पास क्वालिफाई छात्र हैं वो 5000 के समथिंग है, 5000 के समथिंग है। तो यहाँ जो इनकी मांग है NFIR का कि 8000 जो सीट है खाली, हम जो पीईटी क्वालिफाइड छात्र हैं, मतलब एग्जाम निकाल लिए, सिर्फ उनको डीवी में बुलाना है, तो इन 8000 सीट जो खाली है वो 5000 पीईटी पास छात्र हैं, उनसे हम भरना चाहते हैं। तो आखिर ये सही बात है, भर्ती भी होनी चाहिए और भरा भी जाना चाहिए। हालांकि आप ये चीज़ देख रहे हैं कि और जोन में काफ़ी तीव्र गति से और अच्छे से काम हो रहा है, मतलब सेकंड डीवी, थर्ड डीवी, फोर्थ डीवी तक, लेकिन अभी चेन्नई में सेकंड डीवी के बाद थर्ड डीवी और फोर्थ डीवी नहीं आए हैं। हालांकि वो तो बात अलग है, इसके पहले भी वेटिंग खत्म कर दिया गया और वेटिंग का मांग हम लोगों को मेन मुद्दा था, क्योंकि बच्चे तो जैसे ग्रुप डी न्यू वैकेंसी की मांग करते हैं, उसके बाद जब वो पीईटी क्वालिफाई करते हैं, उनके बाद जो उनको प्रॉब्लम आता है वो तो जो बच्चे निकाले हुए रहते हैं उन्हीं को समझ में आता है। तो जो बच्चे एग्जाम पास कर गए हैं और पीईटी भी पास कर गए हैं, बाकी सीट खाली है, तो इनको भरने की मांग की जा रही है। देखिए, छात्र बिल्कुल शुरू से जायज मांग रखे हैं, इस चीज को समझिए, लेकिन ऐसा क्या है कि railway के छात्रों की मांग नहीं मानी जा रही है? तो इस बात को समझिए कि क्या railway को बेचने की तैयारी है? यह जो छात्रों, railway छात्रों की जो लड़ाई है ना, वो रेल को बचाने के लिए है। रेल को बचाने, आपको लगता है कि यह लड़ाई सिर्फ छात्रों की है, नहीं, आपके बच्चे भी पढ़ेंगे, आपके बच्चे भी तैयारी करेंगे तो railway की तैयारी करेंगे। आपको ये चीज पता भी होना चाहिए कि प्रतिवर्ष लगभग चालीस हजार से पचास हजार सीट खाली होता है 40 से पचास हजार सीट railway का खाली होता है और पांच साल से वैकेंसी नहीं आया है, तो मान के चलिए कि दो लाख तो सीट ऐसा ही हो गया। तो ये दो लाख सीट को भरा जाना चाहिए और नया सीट भी क्रिएट होता है। तो हालांकि इसके पहले भी संसद में बता दिया गया था कि ढाई लाख से ऊपर सीट खाली है, फिर उसको नहीं भरा गया और उसके जगह कितना निकाला गया, छप्पन सौ छियानवे। बात को समझिए, इसके लिए छात्रों में इतना गुस्सा आया क्योंकि ये किसी भी तरह से इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते थे छात्र, ये एक्सेप्ट करने लायक था ही नहीं। दूसरी बात, छप्पन सौ छियानवे मात्र एएलपी का आया। तो अब दूसरी बात है कि छात्र, छात्र का मांग था कि इस वैकेंसी को बढ़ाया जाए क्योंकि अब पांच साल से लाए नहीं है और लाए भी है तो इतना कम लाए। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि सरकार ने क्या कदम उठाया, छात्रों को मार करके पीट करके घर में अंदर कर दिया। दूसरी बात, पटना राजेंद्र नगर टर्मिनल में आप देखते तो वहां पर पुलिस बल की तैनाती थी, सिर्फ पुलिस ही नजर आ रहा था, आग बुझाने वाली गाड़ियां थी। मेन जो हमारा समस्या है उसको नहीं खत्म करेंगे हम। हम जानते हैं कि आप, हम, सरकार जानती है कि हम ऐसा काम करेंगे कि आप आंदोलन करेंगे और आंदोलन करेंगे तो उसको खत्म करने का पूरा व्यवस्था मतलब कर रखे हैं। मतलब छात्र को शौक थोड़ी आंदोलन करने का, छात्रों का बिल्कुल जायज मांग था। और छात्रों के साथ साथ railway का जो यूनियन सबसे बड़ा है वो भी साथ रहा। हालांकि जो छप्पन सौ छियानवे था उन्होंने भी कहा कि हमारे पास सीट खाली है, जितना आप निकाले हैं उससे कई गुना ज्यादा सीट खाली है, फिर भी इतना कम क्यों निकाल रहे हैं? क्योंकि जितने railway में दुर्घटना और एक्सीडेंट हो रहे हैं वो कहीं ना कहीं हमारे जो सीट खाली है पर आप वैकेंसी निकाल नहीं रहे। तो यहां पर वैकेंसी नहीं निकालने का मतलब क्या होता है, एक बात समझिए, किसान लोगों को खेत चाहिए, खेत में काम करेंगे अन्न उपजाएंगे। अगर उनको खेत छीन लिया जाए, मतलब रोजी रोटी कपड़ा मकान सारा उनको खेत से आता है, है ना, काम करेंगे खेत में तभी तो अन्न उपजाएंगे। और वैकेंसी railway छात्रों के लिए वही खेती है, हम लोग उसी पर खेती करते हैं, उसी पे काम करते हैं, वही छीन लिया जाएगा तो फिर क्या होगा, हम सब मारे जाएंगे, नौकरी नहीं लगेगी, जॉब नहीं लगेगी। अब सबसे बड़ा बात यह है कि क्या railway को प्राइवेट कर दिया जाएगा? अगर ये दूसरी बात, इसमें बहुत सारा पेस्ट, बहुत सारा जो पोस्ट है उसको ठेके पर दे दिया गया है, अब शिफ्ट किया जा रहा है, बहुत सारे जो railway पोस्ट है उसको खत्म किया जा रहा है। तो ये हम लोग ऐसे दौर से गुजर रहे हैं ना। देखिए, बैंक तो हो गया प्राइवेट, तो लोगों को नहीं लगता है, अब कोई फर्क ही नहीं पड़ता है, प्राइवेट है तो है। तो आने वाला समय में भी ऐसा ही लोग सोचेंगे कि railway प्राइवेट है तो है, क्या फर्क पड़ता है। जिसके काल में, जिसके समय में ये बदलाव किए जा रहे हैं, उस चीज को तो हम लोग नहीं बर्दाश्त कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग जान रहे हैं कि देश में क्या कुछ ड्रामा चल रहा है, इसके विरोध ही लड़ाई है, railway को बचाने की लड़ाई है। फिर तो आने वाला जो पीढ़ी होगा वो तो समझेगा कि बस ऐसा ही तो है, रेल तो प्राइवेट ही होता है। और तो और यार, वीडियो मैं सुन रहा था, देख रहा था, बहुत चर्चित लोग हैं, बहुत फेमस लोग हैं, वो बोल रहे थे क्या कि मतलब पढ़ने लिखने से फ़ायदा नहीं है, उनका वीडियो बनाने का मतलब यही था कि बहुत सारे छात्र पढ़ते हैं, बहुत सारे छात्र लिखते हैं, बहुत सारी तैयारी करते हैं, बहुत साल लगा देते हैं और उनको कहीं जाकर के जॉब नहीं लगता है। कितने लोगों को सफलता मिलती है? बहुत कम लोगों को। उनको वीडियो बनाने का मतलब यही है कि छात्र पढ़ना लिखना छोड़ दे। ऐसी शिक्षा दे रहे हो आप, मना कर रहे हो कि छात्र नहीं पढ़े। अरे जो वैकेंसी नहीं निकाल रहे हैं, वैकेंसी होते हुए भी उनको सब कुछ लग रहा है कि प्राइवेट कर देंगे, रेल को बेच देंगे हम। अरे जिन्होंने कभी बनाया ही नहीं, जिन्होंने कभी बनाया ही नहीं, रेल को खरीदा ही नहीं, उसको बेचने में लगेगा कुछ यार, वो बेच देगा। और हम लोगों का ही काल है, हम लोगों का ही समय है, इस चीज को समझ रहे हैं। और हम लोग आंदोलन भी किए, दबा दिया गया। सोचिए इतनी बड़ी संख्या छात्र को दबा दिया गया। अब तो सरकार को लग रहा होगा कि हम तो जीत गए, अब दोबारा छात्र उठेंगे कभी? इतना लाठी से मारे, इतना लाठी से मारे कि जख्मी हो गए थे। सिर्फ कह तो रहे थे कि वैकेंसी को इंक्रीज कर दो, इतनी कम वैकेंसी क्यों, वैकेंसी खाली फिर भी कम वैकेंसी क्यों? क्या इरादा है? प्राइवेट करने का इरादा है, सब चीज बेच दोगे, अरे प्राइवेट कर दोगे। और फिर कहने का मतलब ये होगा कि आपके हम तलवे चाटेंगे, फिर तो ठेके पर दिए जाएँगे काम, फिर उसे पढ़ने लिखने की जरूरत नहीं होगी ना, फिर आपके हम तलवे चाटेंगे, फिर आप नौकरी देंगे मुझे। तो फिर पढ़ाई से बच्चों को दूर कर रहे हैं आप। और फिर एक वीडियो बनाने वाला भी वीडियो बनाकर ये कह देता है ना कि पढ़ने लिखने से कोई फायदा नहीं है। शिक्षा का कितना बड़ा महत्व है। अफ्रीका ऐसा देश है ना जो शिक्षा में पीछे है, तो कितना पीछे है जरा सोचिए। शिक्षा में जितना आगे रहेंगे उतना हम आगे जाएँगे। और जो यहाँ के लोग नेता हैं वो तो यही चाहते हैं कि लोग पढ़े नहीं तभी तो हम राज करेंगे। ये लड़ाई हमारी देश को बचाने के लिए है। ये क्या कुछ ड्रामा हो रहा है उसको समझिए। मुझे लगता है कि अगर ये मोदी सरकार फिर से जीत गए तो क्या हाल होगा? छात्रों को फिर से लाठियाँ खानी पड़ेगी क्या, या नौकरी मिलेगी? छात्रों को बहुत बहुत बड़ा दर्द है और उन्हें ऐसा लग रहा है कि इससे हमें छुटकारा मिले। अरे हमें ही नहीं, हमारी आने वाली पीढ़ियों को मिले। कहते हैं कि साल भर पर हम निकालेंगे। देखिए अढ़ाई लाख पोस्ट है, अब देखिए कितना आया, पांच हजार आया, धीरे धीरे एक हजार सीट आएगा, है? फिर धीरे धीरे गोल मटोल हो जाएगा, सब गोल हो जाएगा, फिर वैकेंसी नहीं आएगा। तो ये क्या साजिश है नहीं निकालने का, वैकेंसी नहीं देंगे हम। अरे आया था एक लाख से ऊपर वैकेंसी 2019 में आया, जो पीटी जो बच्चे इसमें पास हुए हैं, एक लाख से ऊपर ग्रुप डी में, और एक लाख के जगह जहाँ लाखों लाख वैकेंसी खाली उसके जगह पांच हजार, पिछले बार भी तो आया था लाख लाखों लाख सीट से ऊपर आया था, एक लाख से ऊपर से, जो पांच हजार निकाले, फिर एक हजार निकालेगा, फिर जीरो निकालिएगा।
तो हम सब छात्र जब लड़ते हैं तो हमें भी दबा दिया जाता है, नेता अकेले लड़ते हैं तो उनको भी जेल भेज दिया जाता है। भाई हो क्या रहा है? स्वतंत्रता बड़ी मुश्किल से हम लोगों ने पाया है। आप लोगों को लगता होगा कि बस जो कुछ हो रहा है होने दो। दूसरी बात, बहुत लोग वोट भी नहीं देने जा रहे हैं, उन लोगों से आग्रह है कि वोट भी देने जाएं और जरूर देने जाएं, क्योंकि आपका वोट आपको स्वतंत्र करेगा। दोस्त, मैं क्या कुछ कहूं, जो कुछ हो रहा है छात्रों के साथ वो असहनीय है। और अगर रेल बिक गया, सब कुछ ठेके पर चलने लगा, तो यह सही नहीं होगा। सब कुछ किसी खास व्यक्ति के हाथ में बेच देना, दे देना, ये सरकारी से प्राइवेट कर देना, मतलब देश पर राज कौन करेगा? कोई एक प्राइवेट व्यक्ति। आज हम सरकार के तंत्र से जुड़े हुए हैं, सरकारी सिस्टम से जुड़े हुए हैं, तो सबका शक्ति बराबर है, ना कोई ऊपर है और ना कोई नीचे है। लेकिन जिस प्रकार से अगर प्राइवेट कर दिया जाएगा और देश का जो शक्ति है, देश का जो पावर है, फिर प्राइवेट लोगों के हाथों में चला जाएगा, तो वह हमें नचा देगा, वह हमें शोषण कर देगा। अंग्रेजों के शासनकाल में भी तो वही हुआ था, अंग्रेजों के हाथ में शक्ति था, तो इस देश की शक्ति अगर किसी एक के हाथ में चला जाता है तो यह बहुत बड़ी समस्या है, देश पर भारी संकट आने वाला है। कोई भी राज अगर करता है तो एक दिनों में नहीं करता है, वह प्लान बनाता है, लेकिन समझदार व्यक्ति वह होता है कि उस प्लान को समझ लेता है। हम लोग सब समझते हैं, हम लोग सब पढ़े लिखे हैं, लेकिन हम लोग आंदोलन भी तो किए थे। एक अंतिम रूप होता है आंदोलन, उस आंदोलन को भी दबा दिया गया। कोई नेता लड़ेगा तो नेता को भी दबा दिया जाता है, जेल भेज दिया जाता है। तो किसकी बात सुनी जाएगी? जो मन में आएगा किया जाएगा। अरे हमारे प्रधानमंत्री जी बात सुनते क्यों नहीं है? उनका ध्यान कहाँ है? जनता को सेवा करना ही होता है। आप भी चले जाएंगे, दुनिया चला जाएगा, कुछ नेक काम करो, हाँ? अच्छे काम करो ताकि जनता में खुशियां आए, छात्रों में खुशियां आए, किसान में खुशियां आए। तो ये एक railway यूनियन के तरफ से एक बहुत बड़ी मांग है railway मिनिस्टर से। देखिए आगे क्या कुछ होता है दोस्तों। हम लोग शुरू से मांग रखे हैं और सही चीज की मांग रखे हैं, फिर भी नहीं सुनी जा रही है।
पता नहीं इस देश में क्या कुछ हो रहा है और क्या होगा आगे। हमें बोलने की स्वतंत्रता भी जो है वो भी खत्म हो जाएगी। क्या हमारे गुरुजी का जो चैनल था वो भी ब्लॉक कर दिया गया था, आप जानते ही हैं, बहुत सारे शिक्षकों ने साथ दिया था। अब सबको डर है यार, सबको धमकाया जा रहा है, या तो किसी को पैसे से खरीद लो, या तो अब किसी का चैनल है वो भी डरने लगेंगे, गुरुजी उन्हीं से रोजी रोजगार उनका चैनल बंद कर दोगे। जो बहुत बड़े व्यक्ति उनको बहुत पैसा से खरीद लो, हो सकता है। इस दुनिया में बहुत लोग तो बिक जाते हैं ना, ईमानदार तो बहुत कम है। ऊपर से नीचे तक सारा सिस्टम को खरीद लो, फिर जो मन में आता है वो करो, पैसा पूरा देश से बचाओ और देश से बचा करके फिर क्या करो, सारे लोगों को खरीद लो। लोग तो मूर्ख हैं, बहुत लोग मूर्ख हैं, जो बोलेंगे वही तो सुनेंगे, क्योंकि अपना उनके पास दिमाग है नहीं। लोगों को भजन कीर्तन में लगा दो, मंदिर मस्जिद बना दो, खुश हो जाएंगे। अरे लोगों को रोजी रोजगार चाहिए। आंकड़ा देखेंगे तो जानकर के हैरान हो जाएंगे। बेरोजगारी का जो दर बढ़ रहा है ना, वो चौंका देगा आपको, हिला देगा। छह छह साल से वैकेंसी नहीं आने का मतलब क्या है भाई, और इतनी कम वैकेंसी। और इसलिए हम लोग बोल रहे हैं क्योंकि आने वाला पीढ़ी तो समझ जाएगा कि ऐसे ही इतना ही वैकेंसी आता है, पांच हजार तो आता है, इसलिए वो कुछ बोलेगा भी नहीं, कुछ करेगा ही नहीं। वो तो ये सोचेगा देश ऐसे ही चल रहा है, railway प्राइवेट हो गया, हाँ प्राइवेट होता है, हैं? आगे सब कुछ जान जाएगा, हाँ सब कुछ उसी का है, सब कुछ ऐसे ही होता है। जो होता है उसका भुगतान वर्तमान पीढ़ी करता है और अगला पीढ़ी तो वो उसको एडजस्ट कर लेता है। वो ये सोचता है कि बस ऐसे ही चल रहा है, बैंक हो गया ना प्राइवेट, कौन विरोध कर रहा है अब? तो विरोध शुरुआत में ही होता है और सरकार भी जानती है कि इस, इस विरोध को, इस आंदोलन को यदि हम दबा दिए तो हम अपने मिशन में सफल हो गए। हर जगह सरकार सफल हो रही है, मनमानी करने में सफल हो रही है ना, किसान की बात सुन रही है ना, छात्र की बात सुन रही है, किसी की बात नहीं सुन रही है। अरे पहले भी जमाना होता था, आंदोलन लोग करते थे, सरकार बात सुन लेती थी। बहुत बड़े लोग बोलने से डर रहे हैं, बहुत छोटे लोगों की बात की वैल्यू नहीं है। हम जैसे छोटे लोगों की क्या वैल्यू है? सही बात भी बोलते रहो, कोई सुनने वाला नहीं है, और बड़े लोगों को आप खरीद लिए हो, वो तो बोलेगा नहीं। सिस्टम को चलाते रहो, यही तरीके से चलाओगे, आपके जाने के बाद भी दुनिया रहेगी, इस चीज को समझ लीजिए। कुछ अच्छा करके जाओ यार, देश में नाम हो। तो ये देखिए, सदर्न railway चेन्नई के लिए पीटी जो छात्र थे उनके लिए NFIR ने मांग रखा है और ये मांग बिल्कुल जायज है। छात्रों के साथ अब railway यूनियन वाले भी आ रहे हैं और उनकी मांग माननी चाहिए, छात्रों की मांग को पूरी करनी चाहिए सरकार को, और नहीं तो फिर सरकार मनमानी करेगी तो छात्रों को साथ जो बुरा हो रहा है वो होता रहेगा।